न्यूज़ नाइट में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति ट्रंप की मुलाकात हुई है फ्रांस के बियारिट्स में। जी सात के समिट से इतर ये मुलाकात रही, बेहद अहम मुलाकात रही। और आज का हमारा चर्चा का विषय भी यही है कि भारत पाकिस्तान में तीसरे पक्ष का दखल नहीं। कश्मीर पर PM Modi की दो टूक, भारत पाकिस्तान के सारे मुद्दे हैं द्विपक्षीय। और इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद मौजूद हैं नीरज श्रीवास्तव साहब हैं, पूर्व राजदूत राजदूत रहे हैं भारत के अमेरिका में। नीरज साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ professor Harshvardhan Pant distinguished fellow हैं ओआरएफ। हर्षवर्धन साहब, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और हमारे साथ फ्रांस से जुड़ रहे हैं हमारे संवाददाता अरेंद्र प्रताप सिंह। अरेंद्र, आपका भी स्वागत है। सबसे पहले अरेंद्र, आपसे ही जानना चाहेंगे कि किस तरह से आपको लगता है कई द्विपक्षीय मुलाकातें आज हुई हैं, बेहद अहम रही राष्ट्रपति ट्रंप के साथ जो मुलाकात रही, एक बहुत साफ संदेश ऐसे वैश्विक वैश्विक मंच पर जहां तमाम नेता मौजूद थे जम्मू कश्मीर के मसले के बाद, किस तरह से देखते हैं जी सात के पूरे समिट के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भागीदारी को?
ऋतु, आपने अपने ओपनिंग रिपोर्ट्स में भी इस बात को कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इस प्रकार के इतने बड़े फैसले, कश्मीर के फैसले के बाद में अंतर्राष्ट्रीय मंच पे ये पहला एक मौका था और उस मौके का भरपूर इस्तेमाल करते हुए प्रधानमंत्री ने अपनी बात स्पष्टता के साथ में बहुत ही सही लफ्ज़ों के इस्तेमाल करते हुए कर दी है कि हाँ, आखिर ये पूरी बात क्या है और पाकिस्तान कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन उसकी कोशिश असफल कोशिश ही कहलाएगी, उसको कहीं घास कोई देने वाला होगा नहीं, क्योंकि भारत बहुत स्पष्ट है अपनी नीति को लेकर। और आज यही बात जब प्रधानमंत्री ने सधे हुए शब्दों से कही है अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में, तो ये न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा संदेश है बल्कि दुनिया की उन तमाम ताकतों के लिए जो गाहे बगाहे डायरेक्टली इनडायरेक्टली पाकिस्तान को कहीं सपोर्ट करने का प्रयास करती हैं या सोचती हैं। पाकिस्तान ने बहुत से मंचों पर यह कोशिश की कि इस प्रकार की वो कोशिश करें कि उनको समर्थन मिलता नजर आए, लेकिन भारत के कूटनीतिक प्रयासों का ही यह नतीजा है कि पाकिस्तान अभी तक वर्ल्ड कम्युनिटी में आइसोलेट होता रहा है और अभी भी वो उसी स्थिति में है कि जहां पे कोई भी पाकिस्तान की इस प्रकार की कारगुजारियों के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा होना नहीं चाहता है। ये बहुत स्पष्ट है, बहुत सीधी सी बात है। जो हमने बात एक तरीके से भारत ने बात अपनी दिल्ली में बैठ के कही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद से जो बात कही थी वही बात आज अंतर्राष्ट्रीय मंच से मौजूदगी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कही है। तो इसका मायने ये है कि हम अपनी नीति में स्पष्ट हैं। हमने जो किया है वो हम दुनिया को उस समय भी बता रहे थे, आज भी बता रहे थे कि हमने अपने संवैधानिक अधिकारों के दायरे में ही अपनी बात को आगे बढ़ाया है और इस प्रकार का कोई भी मसला किसी भी की मध्यस्थता और किसी की भी मौजूदगी की उसकी ज़रूरत नहीं है और भारत और पाकिस्तान के अगर कोई मसले हैं तो वो आपसी बातचीत से निपटे जाएँगे, ये बिल्कुल तय हो गया। और राष्ट्रपति ट्रंप का भी इस बात को कहना कि भारत और पाकिस्तान अगर अपनी समस्याओं को लेकर आपसी बातचीत से मसले निपटा रहे हैं, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। यानी कि भारत ने जो बात कही है, प्रधानमंत्री मोदी ने जो बात कही है, उस पर ट्रंप की एक तरीके से मोहर है, यानी वो उस पर सहमति जताते हैं कि हाँ ठीक है, आप अपने मसले अपने से निपटाइए, हमसे इसका कोई लेना देना नहीं है। क्योंकि हम जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जब इतने बड़े लीडर जब बात करते हैं या अपनी बात रखते हैं तो वो शब्दों का बड़ा सो, सोच समझ के चयन करते हैं, बट उसके मायने निकाले जाते हैं, उसके निहितार्थ होते हैं। और निहितार्थ यही है जो आपने अभी तक अपनी पूरी स्टोरी में बताया कि पाकिस्तान को कहीं से भी कोई एक तरीके से मदद मिलने वाली नहीं है और भारत ने स्पष्ट कर दिया और भारत की बात आज दुनिया देख रही है और अमेरिका राष्ट्रपति ने भी इस बात को साफ तौर पर कहा। तो ये एक बड़ा संदेश है, पाकिस्तान को समझ में आना चाहिए और पाकिस्तान को कम से कम यहाँ से आगे समझना होगा कि अगर वो आतंकवाद की राह अपनाएगा तो दुनिया में लगातार वो जैसे आइसोलेट होता जा रहा है, एक, एक अलग थलग पड़ता जा रहा है, उसके लिए यही एक गति होने वाली है। ऋतु
जी अरेंद्र, आप हमारे साथ बने रहिएगा। स्टूडियो में हमारे साथ एम्बेसडर श्रीवास्तव हैं। एम्बेसडर श्रीवास्तव, आपसे जानना चाहूँगी, हम एक तरफ ये जरूर कह रहे हैं कि पाकिस्तान को बहुत साफ संदेश है और अमेरिका ने भी इस बात को कहा कि भारत और पाकिस्तान के तमाम मसले द्विपक्षीय हैं और वो ये कहता है कि भारत और पाकिस्तान सहमति से सभी मुद्दों को सुलझा लेंगे, लेकिन क्या इस मुलाकात में आपको लगता है कि अमेरिका को भी बहुत साफ संकेत दे दिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने? क्योंकि पाँच अगस्त के बाद से इस मसले को जिस तरह से पाकिस्तान उठा रहा था उसमें तीन बार मध्यस्थता की बात राष्ट्रपति ट्रंप की तरफ से भी आई, हालाँकि उनके आ, उनके पूरे प्रशासन ने इस बात को एक तरह से नकारा उसके बाद, लेकिन उनको भी साफ संकेत आपको लगता है अमेरिका को भी है?
देखिए, मैं समझता हूँ कि इससे साफ कोई संकेत हो ही नहीं सकता। डिप्लोमेसी में शब्दों का मतलब होता है, मीनिंग होता है, और प्रधानमंत्री जी ने कहा है सीधे कि हम किसी तीसरे देश को कष्ट नहीं देना चाहते। भारत और पाकिस्तान के बीच में जितने जितने भी मुद्दे हैं वो द्विपक्षीय तरीके से उसको सुलझाए जाएँगे। तो अब कोई भी डाउट का, का की, की, की पॉसिबिलिटी गुंजाइश रह, नहीं रह गई है।
तो गुंजाइश नहीं रखी है।
दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा एक चीज़ कि पाकिस्तान के मित्रों की संख्या कम होती जा रही है। ट्रेडिशनली पाकिस्तान के तीन चार मित्र थे जो उसको सपोर्ट करते थे, उसमें चीन था, यूएई और सऊदी अरेबिया।
जी।
इस बार अब इधर कुछ दिनों से ये देखने में आया है कि चीन को छोड़कर और कोई मित्र ही नहीं है, क्योंकि यूएई ने भी जो स्टेटमेंट दिया है जम्मू एंड कश्मीर पर, वो भी उसके पाकिस्तान ने प्रोटेस्ट किया है उसके अगेंस्ट। तो पाकिस्तान एकदम अलग थलग पड़ता जा रहा है और चीन को छोड़कर अब उसका कोई दोस्त नहीं है।
हर्षवर्धन जी, अमेरिका को लेकर तो बात करेंगे ही, जिस तरह से राष्ट्रपति ट्रंप और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच बातचीत हुई। इन तीन देशों की यात्रा को बेहद अहम माना जा रहा था और खासकर कश्मीर को अगर केंद्र बिंदु माने तो उस लिहाज से भी। क्या आपको लगता है बहरीन और यूएई की यात्रा एक बड़ा झटका पाकिस्तान के लिए साबित हुई है? और वो इससे भी पता चलता है कि बहरीन के यूएई के बाद बहरीन ने जब मोदी को सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया तो इसका विरोध उन्होंने इस तरह से दिखाया कि उनके एक मंत्री वहाँ नहीं पहुँचे जिनकी यात्रा पहले से थी, अपनी यात्रा को रद्द किया। तो एक बड़ा झटका पाकिस्तान को साफ यहाँ से भी मिलता दिख रहा है।
जी बिल्कुल, और मुझे लगता है जिस तरह से आ, आ, सरकार ने अपनी Middle East policy, West Asia policy को आगे बढ़ाया है, उसमें जिस तरह के झटके पाकिस्तान को लग रहे हैं पिछले कुछ महीनों में, और ख़ासकर हमने देखा है बालाकोट से शुरू हो गया था और अब ये इस स्थिति में आए हैं कि कश्मीर मुद्दे पर भी सपोर्ट मिलना मुश्किल हो रहा है, तो वहाँ पर भारत की कूटनीतिक जो सफलता है उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और क्योंकि पाकिस्तान ने ये बात अपने एक इंटरनलाइज कर ली थी कि कहीं पर मुस्लिम बाहुल्य देशों में तो हमको सपोर्ट मिलेगा ही मिलेगा, हम कश्मीर का मुद्दा उठाएँगे, हम टू नेशन थ्योरी का मुद्दा उठाएँगे तो उसमें वहाँ पर सपोर्ट मिलना वाजिब है। लेकिन आपने देखा किस तरह से वहाँ का सारा जो जियो पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग है वो बदल गई है। भारत ने जिस तरह से हाई प्रोफाइल डिप्लोमेसी, प्रधानमंत्री ने खुद जो नेतृत्व किया है उस डिप्लोमेसी का, उसमें जिस तरह के इंटरपर्सनल रिलेशनशिप उन्होंने बनाए हैं, उसका नतीजा यह है कि आज वहाँ के जो नेता हैं वो पाकिस्तान को बिल्कुल नज़रअंदाज करके एक भारत के पक्ष में इतनी सशक्त पॉलिसी उन्होंने खड़ी कर दी है कि मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान को अब इस इस उम्मीद रखनी चाहिए कि वहाँ से कोई सपोर्ट मिलने वाला, जैसा अभी जिक्र हुआ था। हम्म। लेकिन दूसरी बात यह है कि जहाँ पर भारत के जो अपने हित हैं, द्विपक्षीय हित उन, उन देशों के साथ हैं, चाहे वो बहरीन हो हम्म। या यूएई हो, उनको भी आप देखिए किस तरीके से प्रस्तुत किया जा रहा है। वहाँ पे जो हमारी इंडियन इंडियंस जो हैं, एक्सपेट्रेट कम्युनिटी है, जो एनआरआई, जो नॉन रेजिडेंट इंडियंस हैं, उनके लिए आप देखिए कितना काम हो रहा है, जो पहले कहीं पर अटका रहता था, जहां पर ये हमेशा गुंजाइश रहती थी कि वहां पर उस तरह की सुविधाएं हिंदुस्तानियों को नहीं मिल पाती। तो प्रधानमंत्री ने जो ये कोशिश करी है, इसके नतीजे आपको देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो प्रधानमंत्री का सम्मान करना हो या भारत की संवेदनाओं का सम्मान करना हो।
अरेंद्र, जिस तरह से हमारे गेस्ट हर्षवर्धन जी ने भी कहा कि अपनी एक केमिस्ट्री जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम नेताओं के साथ अपने पिछले इतने पाँच साल में और इस दूसरे कार्यकाल में भी तैयार की है, उस केमिस्ट्री की एक बेहतरीन झलक आज दिखाई दी जब राष्ट्रपति ट्रंप के साथ उन्होंने हाथ मिलाया और भारत के मीडिया में हमें लगता है कि पाकिस्तान के मीडिया में वो एक डर के तौर पे दिखा होगा वो दृश्य, और भारत के लिए वो एक एक तरह से एक बड़े और हौसले के दृश्य में और भारत का एक तरह से अर्थव्यवस्था का जो दम दिखाई दे रहा है वो दिखता है उस पूरे दृश्य में। किस तरह की चर्चा वहां पे भी रही, क्या एनालिसिस वहां पे किया जा रहा था इस बॉडी लैंग्वेज का?
रितु, इसमें कोई दो राय नहीं कि डिप्लोमेसी के लेवल में बॉडी लैंग्वेज और आपसी केमिस्ट्री बहुत मायने रखती है कि आप कैसे शेक हैंड करते हैं, कैसे एक दूसरे को ग्रीट करते हैं और किस तरीके से आप एक दूसरे के प्रति आगे बढ़ते हुए अभिवादन करते हैं और किस तरह से आप एक दूसरे को विदाई देते हैं। ये एक एक जो पल होता है, एक एक मोमेंट होता है, जो एक एक जेस्चर होता है, ये बहुत मायने रखता है और ये बहुत बेहतरीन से आपके साथ जो मेहमान है वो बता पाएंगे, मिस्टर श्रीवास्तव बता पाएंगे कि आखिर इसके मायने क्या होते हैं। लेकिन आप एक चीज़ समझिए, आपने कहा ना यहाँ एनालिसिस क्या हो रहा है, एनालिसिस ये हो रहा है कि अगर बीते समय में तीन बार ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप की ओर से इस प्रकार की बात सामने रखी गई, भले ही अमेरिका ने खुद उसको खारिज किया और भारत ने स्पष्ट किया कि आपके द्वारा हमें किसी प्रकार की इस प्रकार की मध्यस्थता की जरूरत नहीं है, बावजूद उसके आज भारत के स्टैंड के साथ में अमेरिका खड़ा नजर आ रहा है। यानी कि बीते कुछ दिनों में ही एक यू टर्न सा नजर अगर आ रहा है तो ये एक भारत की डिप्लोमेसी का एक अपने आप में एक सफलता का एक बड़ा उदाहरण सा है। अगर उन्होंने चाहे अनचाहे इस बात को रखा था डोनाल्ड ट्रंप ने बीते दिनों में कि वो ऐसा करना चाहते हैं या इस प्रकार की वो कोशिश करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने आज एक तरीके से भारत की बात पर सीधे तौर पर मोहर लगा ली है। निश्चित तौर से कोई व्यक्ति इस तरह से आके सामने नहीं कहेगा कि हाँ ठीक है, आप अपनी, हम इस अपने शब्दों को वापस लेते हैं, लेकिन आपके द्वारा कही हुई बात का अगर वो समर्थन कर रहे हैं तो उनकी एक पॉलिसी में एक बड़ा एक यूटर्न है और ये शायद एक भारत की जो कूटनीतिक प्रयास लगातार रहे हैं उसकी सफलता को दर्शाता नजर आ रहा है। यहाँ पर एनालिसिस यही हो रहा है कि भारत का जो वैश्विक मंच पे बढ़ता हुआ कद है, भारत की अपनी खुद की नीतियों को लेकर जो स्पष्टता है, भारत की जो वैश्विक चुनौतियों को लेकर उसके सहयोगात्मक रवैया है वो बहुत स्पष्ट है। वहीं दूसरी तरफ आप अगर पाकिस्तान को देखें तो वो अपने जाल में उलझा नजर आता है, उसको खुद नहीं पता है कि अपने पाकिस्तान की भौगोलिक सीमाओं में योजनाओं को कैसे चलाना है, अपने लोगों की बेहतरी के लिए काम कैसे करना है, दुनिया के साथ कैसे डील करना है। वो अभी तक ट्रेडिशनली ये सोचा करता था कि जो हमको सहयोग करते चले आ रहे हैं हमारे गलत और सही कामों में, वो हम उनकी मजबूरी है कि हमको हमारे लिए मदद करते रहें। लेकिन अब दुनिया बहुत बदल गई है, सच्चाई से रूबरू होने के लिए पाकिस्तान को भी तैयार रहना पड़ेगा। भारत के जो प्रयास लगातार रहे हैं उससे पाकिस्तान की सच्चाई को और क्लियर क्रिस्टल करके हमने दुनिया के सामने रख दिया कि देखिए साहब, ये वो पाकिस्तान है जिससे सिर्फ हमें खतरा नहीं बल्कि दुनिया को खतरा है, आपको भी आगाह कर रहे हैं, देख लीजिए आपको भी परेशानी होने वाली है। अब दुनिया बहुत तेजी से इस बात को मानने लगी है जो बात भारत दशकों से कहता रहा था, लेकिन बीते पांच सालों में अगर PM Modi के इन कूटनीतिक प्रयासों प्रयासों की अगर बात की जाए तो शायद उसका एक असर बड़ा तेजी से देखने को मिला और यही एक वजह है कि आज एक बड़ा एक चेंज कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। अगर अमेरिका के लिहाज से बात की जाए, जिसका जिक्र अभी आपके मेहमानों ने भी किया कि अमेरिका ट्रेडिशनली पाकिस्तान को कहीं ना कहीं सपोर्ट किया करता था और कई बार नज़रअंदाज भी होते थे हमारे भारत के हित, लेकिन अब भारत के हित के न, के हितों को नज़रअंदाज कर पाना अमेरिका या किसी भी इस प्रकार के मुल्क के लिए मुश, मुश्किल होगा, क्योंकि भारत जो बात कहता है वो शायद विश्व के हित के लिहाज से है।
जी,
ये बात अब दुनिया में एक वेल एस्टेब्लिश फैक्ट है। हम जो कहते हैं स्पष्ट होते हैं, हमारा जो विजन होता है वो स्पष्ट होता है, हम जो अपनी नीतियाँ लागू कर रहे हैं वो हमारी स्पष्टता के साथ में। तो ये जो एक क्लियर क्रिस्टल स्पष्टता के साथ में भारत आगे बढ़ता नजर आ रहा है अपने क्षेत्र में, और साथ ही साथ हम वैश्विक मंच पर जो बात रख रहे हैं उसका एक बड़ा मायने है। और जो एक स्टेबल गवर्नमेंट 2014 में PM Modi की आई थी, उससे ज्यादा बढ़ के थम्बिंग मेजोरिटी के साथ में दो, 2019 में भी उनकी सरकार आई है। ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि यह कितने बड़े शख्सियत है, कितना बड़ा नेता है, कितनी स्टेबल गवर्नमेंट है जो इस प्रकार के फैसले ले रही है। ये भी एक बड़ा असर डालता है जब आप वैश्विक मंच पर खड़े होकर अपनी बात रखते हैं। शायद वो सब चीज़ें भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पक्ष में जाती हैं, भारत के पक्ष में जाती हैं।
अरेंद्र, आप हमारे साथ बने ही रहिएगा अभी भी। अम्बेसडर श्रीवास्तव, क्या आपको लगता है जिस तरह से अरेंद्र भी कह रहे थे डिप्लोमेसी यानी कूटनीति में body language, chemistry, personal chemistry, इन सब का बड़ा बड़ी अहमियत होती है, लेकिन जिस तरह से आज प्रधानमंत्री मोदी ने एक गर्मजोशी के साथ, एक एक अलग अंदाज के साथ जब राष्ट्रपति ट्रंप के साथ हाथ मिलाया, क्या वो एक मजबूत भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए प्रधानमंत्री साफ दिखाई दे रहे थे? क्या आप बदलाव देखते हैं पिछले पांच साल में और इस बार की इस मुलाकात में?
हाँ रितु जी, <clears throat> देखिए डिप्लोमेसी में एक प्रिंसिपल बहुत अहम होता है और वो वो प्रिंसिपल ये होता है कि कोई भी देश जो डिप्लोमेसी करता है उसके पीछे उसकी अंदरूनी ताकत जो है वो मजबूत रहनी चाहिए और उसमें आर्थिक ताकत सबसे इम्पोर्टेंट होती है, फिर सैन, सैनिक ता, ताकत और सब तरह की चीज़। तो कोई अगर देश अंदर से वीक है और बाहर जाके वो पावरफुल एक्ट करने की कोशिश कर रहा है तो वो फेल हो जाएगा। आज जो भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी हुई पूरी दुनिया में आप देखती हैं वो इस वजह से है कि दुनिया को ये समझ में आ गया है कि ये बड़ा देश है, इसकी अंदर अंदरूनी ताकत काफ़ी बड़ी है और ये बढ़ती हुई ताकत है, ये अभी शुरू हुआ है बढ़ना और बढ़ेगी ये ताकत।
जी।
तो वही चीज़ आप देखेंगे कि जो बॉडी लैंग्वेज प्रधानमंत्री जी और ट्रंप के, के, के मीटिंग में जो हुआ, जिस तरह से गर्मजोशी से वो हाथ मिला रहे थे, तो वही बॉडी लैंग्वेज, उसका मतलब ये होता है कि ट्रंप को पता है, राष्ट्रपति ट्रंप को, कि ये एक उभरते हुए बड़े मजबूत ताकत का प्रधा, के प्रधानमंत्री हैं और उनको इसी तरीके के रिस्पेक्ट के साथ और लिहाज के साथ बड़ा उनको जो है उनसे मिलना चाहिए, उनको ट्रीट करना चाहिए। तो ये सब चीज़ें अंत में आ जाती हैं अंदरूनी ताकत पर। और आज आप जो देखिए आर्टिकल 370 का जो 5 अगस्त को जो हुआ अमेंडमेंट, उसके बाद एक्चुअली मतलब कई लोगों को, मैं खुद भी था उसमें, कई लोगों को इस बात से एकदम वो अचंभे अचंभा उनको हो गया कि पाकिस्तान के पास चीन को छोड़ के कोई, कोई देश ही नहीं था।
जी।
यहाँ तक कि सऊदी अरेबिया और यूएई जो कि हमेशा से उसके साथ थे, उन लोगों ने भी उसका साथ नहीं दिया।
जी।
और इसकी खींच आपको दिखाई दे रही है वो जो पाकिस्तान का रिएक्शन है बहरीन के अवार्ड देने में।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आज की ये मीटिंग प्रधानमंत्री जी की और राष्ट्रपति ट्रंप की, ये बहुत ही सक्सेसफुल मीटिंग है हर लिहाज से, बॉडी लैंग्वेज के लिहाज से, जो कुछ वहाँ कहा गया उसके लिहाज से, और जो उनके डिस्कशंस हुए होंगे जो कि इसके बारे में फॉरेन सेक्रेटरी ने कहा कई मुद्दों पर, उसके लिहाज से।
जी। हम्म।
तो जी जी।
जी, आपसी हितों के तमाम मसलों पर भी बातचीत हुई है। हर्षवर्धन जी, पाँच अगस्त के बाद से लगातार पाकिस्तान की ये कोशिश रही और खासकर इमरान खान की ये कोशिश रही तमाम मंचों पर। जी अरेंद्र, आप अपनी बात रखें। जी कहें।
ऋतु, ऋतु मुझे कहीं मूव करना है, मैं सिर्फ एक बात रखना चाहता हूं, उसके बाद मैं आपसे अनुमति लूंगा, मुझे कहीं मूव करना है।
जी। जी।
जो बात अभी एम्बेसडर श्रीवास्तव कह रहे थे कि ये कितना महत्व महत्वपूर्ण होता है, उसमें मैं सिर्फ ये जोड़ना चाहूँगा, भारत को जी सेवन के मंच पे बुलाया जाना ये बढ़ती हुई भारत की ताकत को बताता है। दुनिया की सात बड़ी आर्थिक महाशक्तियां जब मिलती हैं तो उस मंच में जब वो आपस में बैठ के दुनिया की समस्याओं की चुनौतियों का सामना करने के लिए एक प्रयास करते हुए नजर आते हैं, तो ऐसे में वो भारत को बुलाते हैं। भारत को बुलाना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को विशेष सदस्य के तौर पे आमंत्रित करना, ये भारत की बढ़ती हुई ताकत को बताता है, PM Modi की बढ़ते हुए एज ए ग्लोबल लीडर की शख्सियत को बताता है। और शायद ये एक बड़ा जवाब है पाकिस्तान की उन कारगुजारियों के लिए भी कि आज पाकिस्तान और उनके हुक्मरान कहाँ खड़े हैं और भारत और भारत के जो हुक्मरान हैं वो किस ऊंचे पायदान पर खड़े हैं। आ, मुझे इतनी ही बात इसमें जोड़नी थी और मैं फिलहाल आपसे अनुमति चाहूंगा, मुझे कुछ मूव करना है यहां से।
जी।
ऋतु।
बहुत बहुत शुक्रिया अरेंद्र इस विस्तार से बात करने के लिए और लगातार फ्रांस से जो अपडेट आ रहा था वो हम तक भी पहुंचाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अरेंद्र। और हमारे साथ दो मेहमान स्टूडियो में मौजूद हैं। हमारे साथ नीरज श्रीवास्तव साहब हैं, पूर्व राजदूत हैं, अमेरिका में रहे हैं, प्रोफेसर हर्षवर्धन पंत हैं, डिस्टिंग्विश्ड फेलो ORF। आप दोनों हमारे साथ बने हुए हैं। हर्षवर्धन, हम आपसे बात करने जा रहे थे जिससे मैं अरेंद्र से बात करने लग गए। मैं ये कह रही हूँ कि पाकिस्तान ने पाँच अगस्त के बाद से कई ऐसी कोशिश की, कई मंचों पर पहुंचा, संयुक्त राष्ट्र में पहुंचा, तमाम खाड़ी देशों के पास पहुंचा, इस्लामिक देशों के संगठन तक पहुंचा उस मदद गुहार के लिए। लेकिन क्या आपको लगता है कि एक लोहार की एक सुनार की सौ लोहार, एक लोहार की और सौ सुनार की, जो इस तरह का जो एक मुहावरा है, कि आपको वो दिखता है कि प्रधानमंत्री एक मंच पर पहुंचे जहां तमाम देशों से उन्होंने मुलाकात की, उस मुलाकात में बहुत साफ आतंकवाद पे तमाम देशों ने अपने समर्थन की बात की, जो कि सीधा-सीधा जवाब पाकिस्तान को था। लगातार इमरान खान अपनी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स को जिस तरह से अपने वक्तव्यों से ढकने की कोशिश कर रहे थे, गुमराह करने की कोशिश कर रहे थे, आज वो और ज्यादा बेनकाब हो गए हैं, जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति ट्रंप के बीच दिखी।
जी बिल्कुल, मुझ जिस तरह से पाकिस्तान ने अपनी रणनीति बनाई आर्टिकल 370 के रेवोकेशन के बाद, वो पहले ही दिन से फ्लॉप थी और वो पहले ही दिन से फ्लैट हो रही थी। और इसका नतीजा आप देखिए कि जिस तरह के जिस तरह से उनके स्टेटमेंट्स अभी भी आ रहे हैं, जिस तरह की ट्वीट्स वो करते हैं, जिस तरह की जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल वो कर रहे हैं और जिस तरह से अपनी खींच दूसरे देशों के प्रति वो दिखा रहे हैं, उसका ये स्वार्थ हाँ और ये ये रिपीटेडली हो रहा है और उस दिन से हो रहा है क्योंकि उनको लग रहा था उनको लग रहा था कि इसमें मुझे ऑटोमेटिक समर्थन जो मिलेगा वो नहीं मिला।
या उन्होंने कहा कि खाड़ी देशों के अपने स्वार्थ हैं जिसके लिए वो भारत का साथ दे रहे हैं।
और दूसरी चीज़ जब वो इसको इंटरनेशनलाइज करने की कोशिश करने लगे और यहाँ तक कि चीन की मदद से वो ले ही गए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में वहाँ भी वो फॉल उसको दरकिनार कर दिया गया उस ना कोई फॉर्मल स्टेटमेंट आया ना यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने इसमें कोई ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया। तो उसका नतीजा ये है कि भारत अपने कद के कारण एक ऐसी स्थिति में खड़ा है जहाँ पर उसको इन सब बातों का जवाब देने की भी ज़रूरत नहीं है। आप देखिए, प्रधानमंत्री ने जो पहली स्पीच दी थी उसमें पाकिस्तान का नाम नहीं लिया था पंद्रह अगस्त वाली जो स्पीच थी। और अभी आप देखिए उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कश्मीर का नाम नहीं लिया, उन्होंने कहा कि भाई हमको तो बहुत सारी समस्याएँ, हमको समस्याओं को सॉल्व करना है, बायलैटरली हम देखेंगे क्या कर सकते हैं। तो वहाँ पर जो भारत का रवैया है वो ये है कि पाकिस्तान हमारे लिए उतना महत्वपूर्ण अब नहीं रह गया। हमारी जो आकांक्षाएँ और अपेक्षाएँ हैं वो बहुत बड़ी हैं। हम इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर एक उभरती हुई शक्ति के रूप में काम करना चाहते हैं, दूसरे देशों के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। और जिस तरह के जो आपने बताया था, जिस तरह के संवाद वो कर रहे थे वहाँ पर, जिस तरह के डिस्कशंस में वो इन्वॉल्व थे, चाहे वो इन्वायरमेंट का हो, चाहे वो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का हो, वो एक ग्लोबल जो मैंडेट है भारत का, जो भारत ग्लोबल कोऑपरेशन के साथ करना चाहता है, उसका नतीजा है।
डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का।
हम ये मसलों पर कि आप कश्मीर पर लड़ते रहें, दो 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 टूक एक दूसरे को सुनाते रहें, उससे ऊपर उठ गए हैं। भारत ने अपने हितों के कारण एक पॉलिसी डिसीजन लिया है, अपने क्षेत्र, अपने संवैधानिक जो फ्रेमवर्क था उसके अनुसार लिया है। भारत को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दूसरा देश इसके बारे में क्या सोचता है और मुझे लगता है इसका रिफ्लेक्शन आपको प्रधानमंत्री की बॉडी लैंग्वेज और उनके स्टेटमेंट्स में दिखाई देता है।
जी। जी हर्षवर्धन साहब, जैसा आप कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस मंच को जहाँ कश्मीर को ये बताने के लिए भी इस्तेमाल करा या इस मंच पर बहुत साफ संकेत दिया कि कश्मीर भारत और पाकिस्तान द्विपक्षीय मसला है, साथ ही साथ उन्होंने तमाम वो वैश्विक समस्याओं का भी जिक्र किया, उनके समाधान के साथ भारत के रुख को भी इस मंच पर रखा। यानी कि भारत के लिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए ये मंच और बहरीन और यूएई की सफल यात्रा रही है। तमाम लक्ष्यों के लिहाज से, तमाम क्षेत्रों और मुद्दों के लिहाज से, अगर आपसी हितों की भी बात करें या फिर वैश्विक मंच पे उन समस्याओं की बात करें। बहुत बहुत शुक्रिया दोनों ही मेहमानों का स्टूडियो आने का और चर्चा के लिए।